नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आज के वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं पचास प्रश्न जो कृष्ण भक्ति काव्य धारा से संबंधित हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपका हार्दिक आभार, अभिनंदन है और लगभग आप दस हज़ार सब्सक्राइबर हो चुके हैं, तो आप सबका बहुत बहुत आभार। तो चलिए चलते हैं अपने पहले प्रश्न की तरफ। और पहला प्रश्न है जो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भ्रमरगीत सार में किसकी रचनाओं का संकलन किया है? तो पहला प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने भ्रमरगीत सार में किसकी रचनाओं का संकलन किया है? तो ये है सूरदास जी की रचनाओं का संकलन किया है। सूरदास जी की रचनाओं का इसमें संकलन किया गया है। नेक्स्ट है, राधा का लोक हितकारिणी रूप किस रचना में चित्रित किया गया है? राधा का लोक हितकारिणी रूप किस रचना में चित्रित किया गया है? तो ये किया गया है प्रिय प्रवास में। प्रिय प्रवास नामक रचना में चित्रित किया गया है। माता यशोदा को भारत माता के रूप में किस रचना में चित्रित किया गया है? तो माता यशोदा को भारत माता के रूप में किस रचना में चित्रित किया गया है? तो इसका उत्तर है भ्रमर दूत में। भ्रमर दूत में माता यशोदा को भारत माता के रूप में किस रचना में चित्रित किया गया है? तो ये भ्रमर दूत नामक रचना है, उसमें चित्रित किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है अपना, मीराबाई का जन्म कब हुआ? तो मीराबाई का जन्म 1504 ईस्वी में हुआ। मीराबाई का जन्म 1504 ईस्वी के अंदर हुआ था। मीराबाई के काव्य में किस भाषा का प्रयोग किया गया है? अगला प्रश्न है, मीराबाई के काव्य में किस भाषा का प्रयोग किया गया है? तो इसका उत्तर है राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है। राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है, राग सोरठ के पद। राग सोरठ के पद किसकी रचना है? तो इसका उत्तर है मीराबाई की रचना है। राग सोरठ के पद किसकी रचना है? तो मीराबाई की रचना है। नेक्स्ट है, मान मंजरी किस प्रकार की रचना है? मान मंजरी किस प्रकार की रचना है? तो मान मंजरी है वो चमत्कार प्रधान रचना है, चमत्कार प्रधान रचना है और ये नंददास की रचना है। नंददास की चमत्कार प्रधान रचना है मान मंजरी। विरह मंजरी में किसके विरह का वर्णन किया गया है? तो विरह मंजरी में श्री कृष्ण के विरह का वर्णन किया गया है, यानी श्री कृष्ण का विरह दिखाया गया है। यहाँ पर गोपियों के बजाय श्री कृष्ण का विरह दिखाया गया विरह मंजरी, और ये भी नंददास की रचना है। नेक्स्ट प्रश्न है, भंवर गीत किसकी रचना है? तो भंवर गीत नंददास की रचना है। कृष्ण भक्त कवि नंददास हैं, उनकी रचना है भंवर गीत। रसखान की दान लीला में कितने दोहे हैं? तो रसखान की दान लीला में मात्र ग्यारह दोहे हैं। रसखान की दान लीला में कितने दोहे हैं? तो रसखान की दान लीला में मात्र ग्यारह दोहे हैं।
अगला प्रश्न है, माली मालिन के रूप में राधा कृष्ण का चित्रण किस रचना में किया गया है? तो प्रेम वाटिका में किया गया है। माली मालिन के रूप में राधा कृष्ण का चित्रण किस रचना में किया गया है? तो प्रेम वाटिका में किया गया और ये रसखान की रचना है। प्रेम वाटिका किसकी रचना है? तो प्रेम वाटिका रसखान की रचना है। रसखान की रचना का नाम प्रेम वाटिका है। अष्टछाप की स्थापना कब की गई? तो पंद्रह में अष्टछाप की स्थापना की गई। अष्टछाप की स्थापना पंद्रह के अंदर की गई। अष्टछाप की स्थापना किसने की? तो अष्टछाप की स्थापना गोस्वामी विठलनाथ ने की। अष्टछाप की स्थापना गोस्वामी विठलनाथ ने की। नेक्स्ट प्रश्न है, गोस्वामी विठलनाथ किसके पुत्र थे? तो गोस्वामी विठलनाथ वल्लभाचार्य के पुत्र थे। वल्लभाचार्य के पुत्र थे गोस्वामी विठलनाथ वल्लभाचार्य के पुत्र थे। अगला है, पुष्टि मार्ग का संबंध किस काव्य से है? तो पुष्टि मार्ग का संबंध कृष्ण भक्ति काव्य से है। पुष्टि मार्ग का संबंध किस काव्य से है? तो पुष्टि मार्ग का संबंध कृष्ण भक्ति काव्य से है। अगला है, पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन थे? तो पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य थे। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक वल्लभाचार्य थे। सूरदास जी ने अपनी किस रचना में रीति निरूपण किया है? सूरदास जी ने अपनी किस रचना में रीति निरूपण किया है? तो ये साहित्य लहरी में किया है। सूरदास जी ने अपनी रचना साहित्य लहरी में रीति निरूपण किया, रीति निरूपण किया है, रीति का निर्वाह किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, कृष्ण भक्त कवि ने श्री कृष्ण के किस रूप का वर्णन किया है? यानी कृष्ण भक्त कवियों ने कृष्ण के किस रूप का वर्णन किया है? तो कृष्ण के लोकरंजक रूप का वर्णन किया, लोकरंजक रूप है उसका वर्णन किया है। कृष्ण भक्त कवियों ने श्री कृष्ण के किस रूप का वर्णन किया है? तो लोकरंजक रूप का वर्णन किया है। सुजान रसखान में कितने सवैये हैं? तो सुजान रसखान यानी रसखान की रचना है सुजान रसखान, और उसमें कितने सवैये हैं? तो इसमें एक सौ इक्यासी सवैये हैं, एक सौ इक्यासी सवैये हैं और बाकी दोहे पद और भी हैं, तो एक सौ इक्यासी सवैये हैं, वो से मात्रा उनकी एक सौ इक्यासी है। सूरदास जी ने श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किसके आधार पर किया? तो श्रीमद् भागवत पुराण के आधार पर किया। सूरदास जी ने श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किसके आधार पर किया? तो श्रीमद् भागवत पुराण के आधार पर किया। अगला प्रश्न है, केलीमाल किसकी रचना है? केलीमाल किसकी रचना है? तो केलीमाल स्वामी हरिदास जी की रचना है। केलीमाल किसकी रचना है? स्वामी हरिदास जी की रचना है। नेक्स्ट है, चैतन्य संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है? तो चैतन्य संप्रदाय का नाम दूसरा है वो गौड़ीय संप्रदाय है। चैतन्य संप्रदाय का दूसरा नाम गौड़ीय संप्रदाय है।
अगला है, हरिदासी संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया? तो स्वामी हरिदास ने किया। हरिदासी संप्रदाय का प्रवर्तन स्वामी हरिदास ने किया। हरिदासी संप्रदाय का दूसरा नाम क्या है? तो हरिदासी संप्रदाय का दूसरा नाम सखी संप्रदाय है। हरिदासी संप्रदाय का दूसरा नाम सखी संप्रदाय है। सखी संप्रदाय के सिद्धांतों का परिचय किस ग्रंथ में मिलता है? सखी संप्रदाय के सिद्धांतों का परिचय किस ग्रंथ में मिलता है? तो निजमत सिद्धांत ग्रंथ है, उसमें मिलता है। सखी संप्रदाय के सिद्धांतों का परिचय किस ग्रंथ में मिलता है? निजमत सिद्धांत नाम का ग्रंथ है, उसमें मिलता है। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ किसने कहा था? तो सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ गोस्वामी विठलनाथ ने कहा था। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ गोस्वामी विठलनाथ ने कहा था। नेक्स्ट प्रश्न है, सूरदास के दृष्टिकूट पद किस में संकलित हैं? तो ये साहित्य लहरी में संकलित हैं। सूरदास के दृष्टिकूट पद किसमें संकलित हैं? तो ये साहित्य लहरी में संकलित हैं। इसके बारे में एक कंफ्यूज है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो हिंदी साहित्य का इतिहास है, उसमें सूरसागर दिया हुआ है और अन्य किताबों में साहित्य लहरी दिया हुआ है। हिंदी में कृष्ण काव्य के प्रवर्तन का श्रेय किसे दिया जाता है? हिंदी में कृष्ण काव्य के प्रवर्तन का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये मैथिली कोकिल विद्यापति को दिया जाता है। कृष्ण काव्य का जो प्रवर्तन किया, वो मैथिली कोकिल विद्यापति को दिया जाता है। जड़िया कवि किसे कहा जाता है? जड़िया कवि नंदास को कहा जाता है। जड़िया कवि किसे कहा जाता है? तो जड़िया कवि नंदास को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, नंदास को जड़िया कवि क्यों कहा जाता है? तो परिमार्जित ब्रज भाषा के प्रयोग के कारण नंदास को जड़िया कवि कहा जाता है। मानो शब्द उन्होंने जड़ दिए हों। निम्बार्क संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो निम्बार्क संप्रदाय की स्थापना निम, निम्बार्काचार्य ने की। निम्बार्काचार्य ने निम्बार्क संप्रदाय की स्थापना की। अगला प्रश्न है, राधा कृष्ण की युगल मूर्ति की पूजा किस संप्रदाय में की जाती है? निम्बार्क संप्रदाय में की जाती है। राधा कृष्ण की युगल मूर्ति की पूजा किस संप्रदाय में की जाती है? तो निम्बार्क संप्रदाय में की जाती है। राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना किसने की? राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना स्वामी हित हरिवंश ने की। स्वामी हित हरिवंश ने राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना की। किस संप्रदाय में राधा को ही प्रमुखता दी जाती है? तो राधा वल्लभ संप्रदाय में राधा को प्रमुखता दी जाती है। किस संप्रदाय में राधा को प्रमुखता दी जाती है? राधा वल्लभ संप्रदाय में राधा को प्रमुखता दी जाती है। चतुर्भुज दास किसके शिष्य थे? चतुर्भुज दास किसके शिष्य थे? तो ये गोस्वामी विठलनाथ के शिष्य थे। गोस्वामी विठलनाथ के शिष्य थे चतुर्भुज दास। अगली रचना है चौरासी वैष्णवन की वार्ता। चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसकी रचना है? तो ये गोकुलनाथ की रचना है। चौरासी वैष्णवन की वार्ता किसकी रचना है? तो गोकुलनाथ की रचना है। और दो सौ वैष्णवन, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता किसकी रचना है? दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता किसकी रचना है? तो ये रचना भी गोकुलनाथ की रचना है, गोकुलनाथ की रचना है ये भी। आगे है निम्बार्काचार्य को किसका अवतार माना जाता है? तो निम्बार्काचार्य को सुदर्शन का, सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। निम्बार्काचार्य को किसका अवतार माना जाता है? तो निम्बार्काचार्य को सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है अपना, किस संप्रदाय में कृष्ण के साथ राधा का विग्रह नहीं होता है? तो ये राधा वल्लभ संप्रदाय में कृष्ण के साथ राधा का विग्रह नहीं होता है। उद्धव शतक किसकी रचना है? उद्धव शतक शतक है वो जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। उद्धव शतक जगन्नाथ दास रत्नाकर की रचना है। नेक्स्ट है, सूरदास जी ने अपने सूरसागर में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किस आधार पर किया? ये प्रश्न पहले भी आया हुआ लगता है, लेकिन इसमें अलग चीज दी गई है। तो सूरदास जी ने अपने सूरसागर में श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन किस आधार पर किया? तो ये उत्तर है इसका श्रीमद् भागवत पुराण के दसम स्कंद के सातवें अध्याय के आधार पर किया। श्रीमद् भागवत पुराण के दसम स्कंद के सातवें अध्याय के आधार पर उन्होंने बाल लीलाओं का वर्णन किया है। नेक्स्ट है, कृष्ण भक्त कवियों में सूरदास के बाद सबसे प्रभावशाली कवि माने जाते हैं, तो ये नंददास हैं। कृष्ण भक्त कवियों में सूरदास के बाद सबसे प्रभावशाली कवि हैं, उनका नाम नंददास है। सुदामा चरित किसकी रचना है? सुदामा चरित किसकी रचना है? तो ये नंददास की रचना है। मान मंजरी किसकी रचना है? मान मंजरी है वो नंददास की रचना है। मान मंजरी है रचना है वो नंददास की रचना है। अगला प्रश्न है, रुक्मिणी मंगल किसकी रचना है? रुक्मिणी मंगल ये भी नंददास की रचना है। सिद्धांत विचारशिला किसकी रचना है? सिद्धांत विचारशिला ध्रुवदास की रचना है। सिद्धांत विचारशिला ध्रुवदास की रचना है। परशुराम देव की रचना का नाम बताइए। परशुराम देव की रचना का नाम बताइए। कृष्ण भक्त कवि हैं और इनकी रचना का नाम है परशुराम सागर। परशुराम सागर इनकी रचना का नाम है। जुगलमान चरित्र किसकी रचना है? जुगलमान चरित्र कृष्णदास की रचना है। अष्ट छाप के कवि हैं ये कृष्णदास, इनकी रचना है। ब्रजलीला किसकी रचना है? तो ब्रजलीला रचना है वो ध्रुवदास की रचना है। ध्रुवदास की रचना का नाम ब्रजलीला है। अगला प्रश्न है, द्वादश यश किसकी रचना है? और ये द्वादश यश रचना है वो चतुर्भुज दास की रचना है और चतुर्भुज दास राधा वल्लभ संप्रदाय के से संबंधित थे, थे अष्ट छाप वाले चतुर्भुज दास नहीं है, यानी उनसे अलग जो एक और चतुर्भुज दास हुए हैं और इनका संबंध राधा वल्लभ संप्रदाय से है और इनकी रचना का नाम द्वादश यश है। तो धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन मंगलमय हो और इसी के साथ शुभ रात्रि। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।